Hello Standard 4th, Today we will learn about our incomplete chapter, The Giving Tree. हमने लास्ट शेशन में देखा था, कि जो ट्री है, वो बुड़ा हो चुका है, उस आदमी की शादी हो चुकी है, अब आगे है, यहां से देखते हैं, ट्री. देखो, ट्री सेश, यहां तक हमने देखा था, कि यह आदमी, यह जो लड़का था, वो बड़ा हो जाता है, उसकी शादी हो चाती है, फिर से ट्री बहुत ही दुखी होता है, कि यह लड़का उसको मिलने को नहीं आलता, फिर लड़का बड़ा हो जाता है, अपना करियर बना लेता है उसकी साधी होती है अब देखो फिर से वह एक बार ट्री से मिलने आता है ट्री से इस कम बोई कम वाट केन आई डू फोर यू तो फिर ये पेड़ है फिर से उस लड़के को पुता है कि बूल तु मैं तुमारे लिए क्या कर सकता हूँ यंग मैन देखो अब ये बोई की जगा क्या हो गया यंग मैन बहुत बड़ा हो चुका था ना आई एम गोएंग तो आन बिजनस ट्रेप आई वांट अब बोट तो टीक मी अवे अब देखो ये लड़का जब भी आता था इस पेड़ से कुछ ना कुछ मागता था और ये पेड़ भी कुछ दे के खुश होता था अब ये बड़ा हो गया है यंग बोई यानि की ये लड़का बड़ा हो गया और पूछता है कि मुझे अब बिजनस ट्रेप पर जाना है क्या तुम मुझे बोट दे सकते हो वो इस ट्री को पूछता है तो ट्री बताता है All I have a left is trunk Cut down my trunk and make a bot Then you can sail away तो ये भी तेरा पेड उसका भी रास्ता बताता है और कहता है कि तुम मेरी जो Left side है trunk उसको काट डालो फिर उस लकड़ी से तुम बोट बना सकते हो फिर उसको तुम sail यानि कि बेच भी सकते हो Narrator The young man cut the trunk of the tree and sailed away in a boat The tree was left only with a stump अब क्या हुआ पता है कि उस लड़के ने जैसा इस पेड ने बताए उसी तरह उसकी कई सारी लकड़िया जड़े काट ली फिर वोट बनाई और उसको बेच डाली इसलिए वो business street पर है वो जा सके अब इस पेड के पास क्या था पता है डालिया नहीं थी देखो ये पेड कटता है तो बीचारा कैसे हो जाता है पहले तो उसके सेब चले गए पता नहीं क्या क्या अब देखो आगे and after a long time the young man come back again now he was an old man but the tree recognized him फिर ये देखो ये young man है जो पहले इस left trunk यानि इस पेड की जड को काट कर वो बेच आया था वोट बना कर अब वो business trip से वापिस आ गया है फिर से कई सारे साल बीत चुके है और क्या होता है कि वो आदमी अब ज्यादा बुड़ा हो जाता है यानि कि young man से ज्यादा बड़ा हो जाता है थोड़ा सा बुड़ा हो जाता है old man हो जाता है फिर भी tree उसको पैचान जाता है कि ये वही पहले बच्चा था फिर young man था अब ये उससे भी old हो चुका है tree I am sorry friend but I have nothing left to give you my apples are gone तो tree कहता है कि जब ये बुड़ा होके वापिस आता है तो ये पेड़ कहता है कि मुझे माफ कर देना अब बेरे पास देने को कुछ नहीं है मेरे सेब है वो चले गए यानि कि पेड़ पर जो सेब है वो चले गए है old man my teeth are too weak for apples तो ये देखवा ये जो पहले young man हुआ फिर ये बुड़ा हो गया और ये क्या कहता है कि मुझे सेब तो चाहिए भी नहीं क्योंकि मेरे दाथ खराब हो चुके है तो फिर ये पेड़ कहता है कि मेरी डालिया भी चली गई है तू मेरे पर जूला भी अब नहीं जूल सकते पहले की तरह फिर आगे कहता है I am too old to swing on branches तो ये आदमी देखो बुड़ा हो गया और कहता है कि में भी बुड़ा हो चुका हूँ कि अब तो में भी जूला जूल नहीं सकता 3. My trunk is gone You cannot claim तो पेड़ कहता है देखो ये पेड़ कहता है कि मेरी जो ट्रंक थी यानि कि ये पेड़ की जड़ वो भी चली गई है तो मेरे उपर चड़ भी नहीं सकते I am too tired to climb तो फिर ये बुड़ा हो चुका है इसलिए कहता है कि मुझे भी मुझे मैं tired हो जाता हूँ तो मैं tired हो जाता हूँ मुझे ठाक ज्यादा लगता है में भी चड़ नहीं सकता तो फिर ये पेड़ कहता है कि अब तु मुझे माफ कर दो मेरे पास देने के लिए तो कुछ भी नहीं है सिर्फ मेरे पास से अब ये stump है stump है stump यानि कि देखो ये पेड़ जब ऐसा हो जाता है तो आदमी के लिए बैठने की जगा बन जाती है उसे हम कहेंगे stump old man कहता है dear tree you have always given but now I don't need much just a quiet place to sit and rest तो फिर ये बुड़ा आदमी कहता है कि dear tree यानि कि तुने मुझे हर बार कुछ दिया है कुछ ना कुछ दिया है अब मुझे भी कुछ तेरे से नहीं चाहिए मुझे सिर्फ शांती चाहिए और उस शांती में मुझे सिर्फ बैठना है just a quiet place seat and rest tree happily well an old stump is good for sitting and resting on come friend sit down and rest फिर ये पेड कहता है कि इस stump यानि कि ये जो लकडी का जो बना है उस पर आदमी बैस्ट सकता है तो फिर ये पेड कहता है कि तुम मेरे stump पर बैठ जा तुमी यहां शांती मिलेगी और ये देखो आदमी है इस stump पर बैठा है नौरेटर तो ओल्ड में डाइड दीड सॉरी तो ओल्ड में डीड एंड ट्री वस स्टिल हैपी देखो फिर क्या हुआ कि ये बुड़ा आदमी इस पेड के उपर बैठ जाता है और शांती ऐसे लेता है फिर भी ये पेड तो खुश ही होता है तो देखो चैप्टर का नाम था तो ओल्ड वेज हमने देखा कि इस पेड ने इस आदमी के चाइल्ड हूड तक उसके बुड़ा पे तक उस पेड का ही सहारा लेकि वो कहां कहां पहुँचा इन दे मॉरल अफ तो प्ले वी हैव टू सेवर ट्री हमें पेड है वो बचाना चाहिए और उगाना भी चाहिए वो हमें इस प्ले से पता चलता है यह जो कहानी है वो है adopted from the given tree by shells silver strain यानि कि उस आदमी ने यह कहानी को सुरी कहानी तो नहीं बलकि इस प्ले को लिखा है अब दिखते इसके new words है क्या I hope आपको यह play बहुत ही अच्छी तरह से समझ जाया play है वो बहुत ही easy है और अच्छा भी है अब देखते हैं swing swing का meaning होता है जुलना delicious यानि कि tasty pulk यानि कि तोड़ना trip यानि कि घूमना seal यानि कि बेचना stump यानि लकडी का stump यानि कि लकडी का जो बेठने की जगा recognized यानि कि पैचान लेना recognized का meaning होता है पैचान लेना तो यह थे इस chapter के new words अब हम देखते हैं इस chapter के आगे के जो word है वो अब देखो reading is fun first how did the boy enjoy the company of the tree यानि कि ये बच्चा ट्री की company को कैसे enjoy करता था तो हमें पता है कि वो उस पर जूला जूलता था उसके सेब खाता था और उसकी जो shadow थी उसमें हर वक्त खेलता था second how did the tree help the boy earn money यानि कि पेड़ ने उस बच्ची की किस तरह मदद की पैसे कमाने में तो उसने तो ट्री ने क्या रास्ता सुझाया था कि मेरे पेड़ पर जो फल है जो शेब है एपल वो तुम निकालो और बेच डालो तो उससे तुमें पैसे हैं वो मिलेगे तो second का जो question है उसका answer ये होगा आज की sessions के लिए इतना ही जब next sessions में मिलेंगे तब हम इस chapter की जो exercise है उसको आगे पढ़ेंगे so till then have a nice day to all